Hello friend, welcome to my channel. इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले हमने सूट का कपड़ा लिया है। सूट के कपड़े पे हमें पीछे की साइड में ऐसे बाकरम को चिपकाना है। बाकरम की लंबाई हमने साढ़े पंद्रह इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने पंद्रह इंच ली है। कंधे की चौड़ाई हमारी सूट के कपड़े की कंधे की चौड़ाई हमने सोलह इंच ली है। तो फ्रेंड, आपका जो भी कंधे का साइज है उस साइज में आपको दो इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है। अब हम सूट के कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे साढ़े तेरह इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगाएंगे। अब हमें तिरछी में यहाँ पर ग्यारह इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। ये देखिए, तिरछी में हम ऐसे ग्यारह इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब हमें एक और टिक लगाना है तिरछी में नौ इंच की लंबाई पे। सारे टिक को हमें स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप कर लेना है। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। कपड़े को अब हमें बीच में से ऐसे फोल्ड कर देना है और इसे हल्के हल्के हाथों से हमें ऐसे थपथपा देना है। एक साइड में जो हमने लाइन अप किया है वो दूसरे साइड में छप जाएगा इस तरीके से। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे तो ये देखिए, दूसरे साइड में हमारा हल्का हल्का लाइन छप गया है। हम इसे लाइन अप कर लेंगे। थोड़ा सा डार्क करते हुए हम इसे लाइन अप कर लेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद फ्रेंड, सारे लाइन को हमें फोल्ड करके सिलाई करनी है। तो पहले हम बीच वाली लाइन को ऐसे फोल्ड करके सिलाई करेंगे। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलानी है। यहाँ पे हमारा टिक है, हमें यहीं तक सिलाई चलानी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे हमें सिलाई चलानी है सारे लाइन के ऊपर। दूसरे वाले लाइन को भी हम ऐसे फोल्ड करेंगे। जहाँ तक हमने लाइन अप किया है वहाँ तक हम ऐसे सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा टिक है, हमें यहीं तक सिलाई चलानी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दूसरे वाले लाइन को भी कंप्लीट कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से सारे लाइन के ऊपर सिलाई चलाकर हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हमें एक छोटा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को दोनों साइड से हमें ऐसे फोल्ड करना है और कपड़े के किनारे की साइड में हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। दोनों साइड से सिलाई चलाने के बाद अब हम इसे सीधा करेंगे। कपड़े को फोल्ड करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में सीधा करने के लिए हम कोई भी नोकीली सी चीज़ ले लेंगे। उसकी सहायता से हम इस छोटे से बॉक्स को अच्छे से सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे से सीधा कर लिया है। अब इसके बीच में ऐसे चूनट बनाकर धागे की मदद से हम इसे अच्छे से लॉक कर देंगे।
ये देखिए, ऐसे हमें चूनट को अच्छे से लॉक कर लेना है धागे की मदद से। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और इस चूनट के बीच में हम मोती को यहाँ पे लगा देंगे। सेम साइज का ऐसी हमें ढेर सारी फ्लावर वाली डिजाइन बना लेनी है। इन सारे डिजाइनों को हमें सूट के कपड़े पे लाइन वाली डिजाइन के ऊपर ऐसे लगा देना है। ये देखिए, सारे लाइन के ऊपर हमने इस डिजाइन को लगा दिया है। अब हम एक बाकरम लेंगे। बाकरम को हमें ऐसे बीच में से फोल्ड कर देना है। यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है। साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद अब हम लंबाई पे टिक लगाएंगे। तो गले की लंबाई हमने चार इंच दो पॉइंट ली है, लेकिन आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब स्केल की सहायता से हम दोनों टिक को ऐसे लाइन अप कर देंगे। यहाँ कोने की साइड में हमें एक इंच दो पॉइंट पे ऐसे टिक लगा देना है। अब इसे हल्का सा गोल शेप देते हुए हम लाइन अप कर लेंगे। बिल्कुल इसी शेप में हमें एक एक इंच की ऐसे चौड़ाई नापनी है और टिक लगा लेनी है। ऐसे टिक लगाने के बाद हम टिक को अच्छे से लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। गले की कटिंग करने के बाद अब हम बाकरम को ओपन करेंगे। इसे हमें इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। किनारे की साइड में जो हमारा बाकरम का साइज है उसी साइज में हमें कपड़े को कट कर लेना है। अब हम सूट का कपड़ा लेंगे। सूट के कपड़े को हमें उल्टा कर लेना है और गले की डिजाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। इसे हम अच्छे से पिन अप कर लेंगे। पिन अप करने के बाद जिस शेप में हमारी गले की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को आपको हल्का हल्का ऐसे घुमाते रहना है, जिससे आपका डिजाइन परफेक्ट शेप में तैयार होगा और हमारे डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग भी आएगी। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। यहाँ से हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद हम यहाँ किनारे की साइड में कपड़े को ऐसे हल्का हल्का कट कर लेंगे। अब हमें बाकरम को ऐसे फोल्ड करके सीधा करना है। ये देखिए, इसे अच्छे से ऐसे फोल्ड करके सीधा करके इसे इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। डिजाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के बाद अब हमें चौकोर शेप में कटा हुआ एक कपड़ा लेना है और मोती और सितारा वाला हमें स्टोन ले लेना है। मोती को हम कपड़े के बीच में ऐसे डालेंगे, धागे की मदद से हम इसे अच्छे से लॉक कर लेंगे। धागे की मदद से मोती को कपड़े में अच्छे से लॉक करने के बाद अब हमें कपड़े को ओपन करना है और इसके बीच में हमें सितारा वाले स्टोन को यहाँ पे लगाना है। अब हम कपड़े को टाइटली ऐसे खींचेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें कपड़े को टाइटली खींचना है और धागे की मदद से अच्छे से लॉक कर देना है।
कपड़े को अच्छे से लॉक करने के बाद अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। अब हमें इस डिजाइन के ऊपर सिलाई चलाना है, तो ये देखिए किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाने के बाद यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। सेम साइज का ऐसी हमें ढेर सारी डिजाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। सारे डिजाइन को हमें गले की डिजाइन में यहाँ पर ऐसे लगाना है। ये देखिए गले की डिजाइन में हमें इस डिजाइन को ऐसे लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। इस तरीके से आप इस डिजाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन में डोरी का डिज़ाइन बनाना है। तो उसके लिए हमने दो डोरी लिया है। डोरी को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। दोनों साइड से हमें डोरी को ऐसे फोल्ड करके इसके बीच में सिलाई चला लेना है। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। जिस शेप में हमारा गले का डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें डोरी वाले डिजाइन को ऐसे बनाते हुए इसके बीच में सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा डोरी को भी कट कर लेंगे। अब हमें इस डोरी की डिजाइन में सुई धागा के मदद से या फैब्रिक ग्लू के मदद से ऐसे मोती को लगा देना है, जिससे हमारा डिजाइन और भी सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिजाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं।